नमस्ते and welcome you all to Honest Talks UPSC. So कल prelims का एग्ज़ाम कंक्लूड हो चुका है यूपीएससी सिविल सर्विस का एंड बहुत सी ना प्रेडिक्शंस लगाई जा रही हैं इस पेपर को लेके एग्जाम के बाद कि पेपर या तो बहुत ही ईजी था या टफर साइड में था, कट ऑफ तो भैया हंड्रेड प्लस जाने वाली है। और फिर हम एक और चीज़ देखेंगे कि वे फॉरवर्ड क्या होना चाहिए, कितने मार्क्स अगर आपके आ रहे हैं अराउंड तो आपको मेंस की तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए, और या तो जो लोग ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव का टारगेट मतलब सोच के बैठे हैं तो उनके लिए इस पेपर से क्या लर्निंग से हम सारी चीज़ों को कंसोलिडेट करने की कोशिश करेंगे। देखो यार, सबसे पहले the topic on easy versus tough, एक बार नाम पढ़ो, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन। इसका पेपर ना कभी ईजी नहीं होता, ये बात याद रखना, ठीक है ना। अगर जो लोग कह रहे थे पहले, अब तो मैं बताऊंगा, वैसे बहुत से लोगों ने अपना स्टैंड चेंज कर दिया इस पर, बट जो लोग पहले कह भी रहे थे ना कि ये पेपर बहुत ईजी है, उस ईजी बोलने का उनके पास दो रीज़न थे। पहला रीज़न तो ये था कि compare to twenty twenty three it was easy, तो मैं कहूँगा हाँ, compare to twenty twenty three it was on a easier side. उसका रीज़न ये है कि एक तो ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में पेयर बेस्ड क्वेश्चन बहुत ज़्यादा थे और सी साइड भी बहुत ज़्यादा टफ था। सी साइड के बारे में हम बात करेंगे। और ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में इस बार क्या हुआ है कि थोड़ा सा ना पिछला जो यूपीएससी का था कि ऐसे टाइप के क्वेश्चंस, मतलब ये कोट्स वाले, ये वाले इनने वापस करें। दूसरी चीज़ जो लोग कह रहे हैं कि it was on a easier side is because कि बहुत से ना फेमिलियर टॉपिक से क्वेश्चन पूछा गया है। जैसे वापस से ये देखो एक्ट्स, इससे तो हर बार जैसे क्वेश्चन आता है, ठीक है ना। पॉलिटी में आपको देखा जाए तो आ, मतलब मनी बिल जैसे पार्ट से क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है ना। मनी बिल, फाइनेंशियल बिल, जैसे ये वाला, ये वाला तो नहीं, ये वाला तो चलो ऑन अ टफर साइड था, बट बाकी चीज़ें जो थी उससे फेमिलियर टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए। तो क्या होता है ना, देखो जब भी हर कोई पॉलिटी तो पढ़ के जाता है अच्छे से, अगर आपको पॉलिटी से ही बहुत फेमिलियर क्वेश्चन देखने को मिल जाए, और खासकर ऐसे क्वेश्चन कि which of the following is right to privacy, और जिसका आंसर सिंपल सिंपल आर्टिकल 21 था, तो आपको लगता है कि हाँ यार पेपर तो ईजी था। पर एक बार पेपर को ना थोड़ा ध्यान से देखो और थोड़ा ओपन माइंड रह के देखो, ठीक है। दिखाता हूँ मैं आपको। अब जैसे आप अगर देखोगे, जैसे वहीं पे चलते हैं, काम करते हैं, पॉलिटी वाले से ही मैं आपको करता हूँ क्योंकि पॉलिटी में बहुत से लोग कह रहे थे इट वॉज ईजी. तो जैसे अब ये वाला क्वेश्चन था, तो this was a factual question. अब वैसे तो ये लक्ष्मीकांत में सीधा सीधा मेंशनड है, पर खुद सोचो कि इसमें ना कन्फ्यूजन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। देखो आप वो कर सकते हो, एक टाइप से आप एलिमिनेट कर सकते हो कि बी आर अंबेडकर जी हो सकता है नहीं थे, यहाँ पे ये भी नहीं थे, बट फिर भी ना आपको कन्फ्यूजन होगा। तो एक चीज़ जो हमें समझनी चाहिए कि भले ही पेपर वॉज ऑन अ मतलब फेमिलियर ट्रेंड कि क्वेश्चंस हमें देखे हुए आए थे, मतलब टॉपिक्स फेमिलियर थे, पर भाई ईजी नहीं था क्योंकि फैक्चुअल क्वेश्चन बहुत ज़्यादा थे और ये फैक्चुअल क्वेश्चन बहुत ज़्यादा रोल प्ले करेंगे in determining the cut off. क्योंकि ऐसे में जहाँ पे जैसे ऐसा वाला क्वेश्चन हो गया, ठीक है, उसके बाद ये वाले क्वेश्चन हो गए, ये वाले क्वेश्चन हो गए, इसमें बहुत से लोगों की गलतियाँ हुई होंगी। इवन अगर मैं आपको बताऊं, जैसे ये वाला मनी बिल वाला था, अब जब पहले जो कुछ कोचिंग इंस्टीट्यूशंस को बहुत ज़्यादा जल्दी होती है आंसर की देने की, उस उनने इसको गलत बताया हुआ था, फिर उनने ध्यान से वेयर एक्ट्स पढ़ा होगा तो उनको पता चला होगा कि यार ये वाला सही था। देखो यार सिंपल सी बात बताऊँ, मैंने भी आज एक दिन बाद वीडियो क्यों बनाई, क्योंकि मेरे रूम में बैठ के मैं पेपर देखूं, मुझे बहुत ईजी लगे, मैं डाल दूं कि यार बहुत ईजी पेपर था, ऐसे कैसे आपके इतने कम मार्क्स आ रहे हैं, ये वो, ये सब नहीं होता, ठीक है ना। इसलिए आई टुक वन डे, मैंने समझा पेपर को कैसा था, कितने फैक्चुअल क्वेश्चंस थे, कैसे थे, बाकी फिर मैं ये चीज़ ओपिनियन अपना लेके आया हूँ। तो ये देखो ऐसे क्वेश्चन थे, इनमें भी बहुत लोगों ने गलती करी होगी। यू वुड हैव डिड्यूस्ड कि यार ये दोनों तो सही है, ये गलत है, पर इसमें बहुत लोगों को कन्फ्यूजन हुई होगी। और ऐसे ना बहुत सारे क्वेश्चन थे। अब ये वाला न्यू पैटर्न ऑफ यूपीएससी कि तीन पेयर, अब आपको मतलब तीनों के बारे में पता होना चाहिए। ऐसे माउंटेन्स के बारे में भी आया था कि आपको मतलब खुद सोचो कि this was on a factual side, it was मतलब बहुत ज़्यादा फैक्चुअल था ये पेपर, तो कह देना कि यार ये तो बहुत ही ईजी था will be a wrong statement to make, जैसे ये वाला था। अब ऑल तो ये भी मैं बोलूँगा लक्ष्मीकांत में आपको मिलता है, पर खुद सोचो कि नहीं याद आया उस टाइम पे तो क्या फैक्ट्स का तो यही है ना यार, लॉजिक तो फिर भी आप डिड्यूस करके एलिमिनेट कर लोगे, पर फैक्ट तो फैक्ट है, वो तो जो है वो है। सेम वे हेयर, अब इसमें आपको लगता है सबके सही हुए होंगे वाले क्वेश्चन। तो माय पॉइंट इज कि देखो यार paper was not easy, it was tough, ठीक है। और अगर मैं प्रिसाइसली बोलूँ, it was slightly less tougher than 2023 but more tougher than 2022, ठीक है ना। ये तो भाई मान के चलो इट वॉज मोर टफर, क्योंकि बहुत सारे अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी थे, डिफेंस में बहुत सारे क्वेश्चन आ गए थे, बहुत से लोग नहीं डिड्यूस कर पाएंगे फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट क्या होता है, कौन सी एक्सरसाइज मतलब इंडिया ने किसके साथ करी है, कहाँ पे करी है, क्या उसमें एयरफोर्स ने भी पार्ट लिया था नहीं लिया था। तो अब जैसे ये सी डी एस पे क्वेश्चन था, बहुत से लोग इसको भी नहीं कर पाए होंगे। तो my point is there were surprise element in this paper, there were मतलब ऐसे फैक्चुअल क्वेश्चन बहुत ज़्यादा जो सबके सही नहीं होंगे और ये बहुत ज़्यादा रोल प्ले करेंगे कट ऑफ में। अब बात कर लेते हैं कि कट ऑफ क्या रहेगा, मतलब एक्सपेक्टेशंस क्या रहनी चाहिए आपकी कट ऑफ को लेके। तो समझो यार, देखो कट ऑफ में ना अगर मैं बताऊँ, बहुत से लोग हंड्रेड प्लस बोल रहे थे जब पेपर कल मतलब पेपर वन कंप्लीट हुआ था, रात तक आते आते आ गए थे वो लोग नाइन्टी तक। अब मैं एक बहुत बड़ी इंस्टीट्यूशन का नाम नहीं लूँगा, उनने ना 95 बोला था पहली वीडियो में जो उनकी फर्स्ट रिएक्शन वीडियो आई थी। अब अगर आप उनके वेबसाइट में जाके देखोगे वो लोग आ गए हैं वापस इस पर, ठीक है ना, पिछले बार के कट ऑफ के आसपास। उसका मैं रीज़न बताता हूँ, सी सैट। यार देखो सी सैट में भी मैं सेम चीज़ कहूँगा, it was less tougher than 2023 but more tougher than 2022। Same चीज़ कि भाई 2022 से तो टफ था सी सैट, ठीक है ना, क्योंकि पैसेज में वापस से बहुत सारे अजम्पशन बेस्ड क्वेश्चन थे। अब जब अजम्पशन बेस्ड क्वेश्चन आते हैं ना तो थोड़ा सा ना मैं थिंकिंग करने में दिक्कत होती है कि आंसर क्या हो सकता है। तो मैं कहूँगा सी सैट थोड़ा सा comprehension was on a slightly tougher side than last year, but quant और उसमें थोड़े से मैनेजेबल क्वेश्चन थे। और आप बहुत सारे लोगों के कमेंट्स देख रहे होंगे और बहुत सारी चीज़ें देख रहे होंगे कि जीएस में वो पास हो रहे हैं और सी साइड में अगेन उनका रुक रहा है, तो ये भी बहुत ज़्यादा डिटरमाइन करेगा कि कट ऑफ कितना जाने वाला है।
अब मेरी बात सुनो, कट ऑफ कितना मेरा एस्टिमेशन, और प्लस देखो यार मैं एस्टिमेशन नहीं दे रहा हूँ, मैं बस ये बताना चाह रहा हूँ कि अगर आपके इतने मार्क्स के आसपास आ रहे हैं तो you should consider start preparing for mains, right. देखो 2017 से अभी तक तो ऐसा नहीं हुआ है कि कट ऑफ कभी नीचे नहीं गया है, ठीक है ना, लगभग या तो सेम रहा है या तो नीचे गया है, पहली चीज़, ठीक है। दूसरी चीज़ ये है कि पेपर उतना भी ईजी नहीं था कि मतलब आपका 90 प्लस भी चले जाए कट ऑफ, या इवन ट्वेंटी टू के आसपास भी चले जाए, क्योंकि मैंने अगेन एक चीज़ बोली कि 22 से तो टफ था ये पेपर, और 2022 में भी अराउंड 88 कुछ कट ऑफ था, राइट। एक मिनट रुको, मैं देखता हूँ, मैंने लाया हूँ शायद, हाँ देखो 2022 में भी 88 कट ऑफ था, 2021, 2022 इसमें लगभग सेम गए थे कट ऑफ। तो जब 2022 में इतना था और 22 से टफर साइड में पेपर है, और again C SAT will play a major role, ठीक है ना। बहुत सारी जगह गर्मी बहुत ज़्यादा थी, बहुत से लोगों का सी सैट अच्छे से नहीं हुआ है। तो मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि if you are getting somewhere about the same और you know similar last year के कट ऑफ से, तो you should start start preparing for mains. अब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि कट ऑफ इतना ही जाएगा या इससे कम जाएगा या इतना जाएगा, पर मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि कट ऑफ इतना ही जाने वाला है। प्लस माइनस फाइव कर लो, seventy five plus five minus five, कुछ भी हो सकता है यार, क्योंकि हमें सी साइड का अभी कोई आइडिया नहीं है, ठीक है ना, कितने बच्चों का वापस से इसने बेड़ा गर्क करा है जो कि नहीं होना चाहिए था यार। बट वही है कि C SAT will play a role and also the factual part of the paper one will play a role in the cut off. तो मैं सिंपल मेरी एक रिक्वेस्ट रही है आपसे कि अगर आपका पिछले ईयर के कट ऑफ के आसपास मार्क्स आ रहे हैं, स्टार्ट कर दीजिए मेंस के प्रिपरेशन करना। वैसे ही हमारे 21 दिन कम हो चुके हैं जो कि हमें prelims में ज़्यादा मिले थे, तो मेंस की तैयारी आपको स्टार्ट कर देनी चाहिए। अब एक चीज़ आ जाते हैं वे फॉरवर्ड में। देखो वे फॉरवर्ड की मैंने एक चीज़ तो बता दी आपको कि आपको तैयारी करनी चाहिए मेन्स की। Same way goes for 2025। देखो यार prelims की अगर मैं बात करूँ ना अगले बार के लिए, तो सेम चीज़ है कि आपको स्टैटिक अच्छे से करना है, आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में ध्यान देना है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैं बाद में लेके आऊँगा, अब यार अभी उसके लिए बात करने का मतलब नहीं है, there were repetition of questions, ठीक है ना। जो ये सेवेंटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट में कौन कौन सी लैंग्वेजेस ऐड हुई थी, मैंने जब पॉलिटी की पी वाई क्यू वाली वीडियो डाली थी उसमें मैंने स्पेसिफिकली बोला था, स्टार भी करा था क्वेश्चन कि वो 2008 का रिपीट हुआ है, ठीक है ना, घुमा फिरा के। तो my point is P Y Q again is the king, static is again the king, बाकी अनएक्सपेक्टेड हर बार आएगा। बात करते हैं कि देखो if you are attempting 2025, अभी टाइम है मेंस का प्रिपेयर करने का। वैसे भी अगर आप 2025 का कैलेंडर कैलेंडर खोलोगे, मेंस के लिए बहुत टाइम दिया यूपीएससी ने, तो अब अगले बार तो आप बिल्कुल अफोर्ड नहीं कर सकते कि मेंस आप prelims के बाद तैयार करो। तो my point is कि देखो ईजी या टफ में से तो मैं आपको बता दिया, it was tougher, cut off इतना तो कभी नहीं जाएगा। इवन मुझे लगता है कि पिछले बार के कट ऑफ के ही आसपास रहेगा कट ऑफ, ज़्यादा ऐसा ड्रास्टिक चेंज नहीं आ जाएगा उसमें। C SAT again will play a major role in the cut offs and again. और हाँ एक और चीज़, वैकेंसीज अराउंड इतनी है, ठीक है ना, पिछले बार के अराउंड अराउंड इतनी है, तो more people will qualify prelims, तो उससे भी कट ऑफ नीचे जाता है। एंड वे फॉरवर्ड सिंपल सा अगर मैं आपको बताऊं तो मैंने आपको बता दिया है कि prelims के लिए तो P Y Qs and static is the king, and अभी आपको मेंस की तैयारी करनी चाहिए। तो मैं वीडियोस लाते रहूँगा, हम बात करेंगे ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव अटैम्प्ट की भी कुछ टाइम बाद। So thank you so much for listening it so patiently and I will see you the next time.